किसी भी भारतीय स्पेशल फोर्स की training का सबसे लंबा training period Garuda force में ही होता है। हर कमांडो को बहत्तर हफ्तों की training कोर्स से होकर गुजरना पड़ता है, जिसमें बेसिक training भी शामिल होती है। तीन साल की training के बाद ही एक गरुड़ कमांडो पूरी तरह ऑपरेशनल कमांडो बनता है। training इतनी सख्त होती है कि training लेने वाले में से तीस फीसदी ट्रेनिंग शुरुआती तीन महीनों में ही training छोड़ देते हैं। गरुड़ कमांडो दुश्मन के बीच पहुंचकर चारों तरफ से दुश्मन से मुकाबला करते हैं। ऐसे में आधुनिक ये कमांडर ताबड़तोड़ कार्रवाई को अंजाम देते हैं। आइए दोस्तों, आज जानते हैं हमारी भारतीय वायुसेना के स्पेशल फोर्स यानी कि गरुड़ कमांडो के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि इनकी training किस तरह होती है और इनका क्या काम होता है। सबसे पहले जानेंगे कि कब और क्यों बनी ये फोर्स। फिलहाल गरुड़ कमांडो की सबसे ज़्यादा तैनाती जम्मू और कश्मीर में की जाती है। इन्हें एयरबॉर्न ऑपरेशन, एयरफील्ड सीजर और काउंटर टेररिज्म जैसे मसलों से निपटने के लिए ट्रेन किया जाता है। शांति के समय वायुसेना की एयरफील्ड की सुरक्षा करना इनकी एक मुख्य जिम्मेदारी होती है। गरुड़ कमांडो फोर्स का गठन साल 2004 में किया गया था, जब साल 2001 में आतंकवादियों ने जम्मू और कश्मीर के दो एयरबेस पर हमला किया था, तो भारतीय वायुसेना को इस स्पेशल फोर्स की जरूरत महसूस हुई। इसकी training भी नेवी के मार्कोस और आर्मी के पैरा कमांडोज के तर्ज पर ही होती है। वायुसेना के गरुड़ कमांडो वॉलंटियर नहीं होते हैं, बल्कि उन्हें सीधे स्पेशल फोर्स की training के लिए ही भर्ती किया जाता है। एक बार इस फोर्स को ज्वाइन करने के बाद ये कमांडो अपने पूरे कैरियर में इस यूनिट के साथ ही रहते हैं। सभी रिक्रूट्स का बेसिक training course बहत्तर हफ्तों तक चलता है, जो कि इंडियन स्पेशल फोर्सेज में सबसे लंबा है। शुरुआत के तीन महीनों के प्रोबेशन पीरियड में एट्रिशन रेट काफ़ी ज़्यादा होता है। इसी बीच अगले चरण की training के लिए बेस्ट जवानों की छटनी भी हो जाती है। लगभग ढाई साल की कड़ी training के बाद गरुड़ कमांडो तैयार किया जाता है। इस training के दौरान इन्हें उफनती नदियों और आग से गुजरना पड़ता है, बिना किसी सहारे पहाड़ पर चढ़ना होता है, भारी बोझ के साथ कई किलोमीटर की दौड़ लगानी पड़ती है और घने जंगलों में रात गुजारनी पड़ती है। इन कमांडो की training special frontier force, IndianArmy और national security guards के साथ भी होती है। इस दौर में सफल होने वाले जवानों को अगले दौर की training के लिए भेजा जाता है। उन्हें आगरा के पैराशूट training school भेजा जाता है, जहां पर ये मार्कोस और पैरा कमांडोज की तरह ही अपने सीने पर पैरा बैज लगाते हैं। गरुड़ कमांडोज को मिजोरम के counter insurgency and jungle warfare school में भी training मिलती है। इस संस्थान में इन्हें युद्ध में विशेषज्ञता की training दी जाती है। यहाँ दुनिया भर की सेनाओं के सिपाही भी काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन की training लेने आते हैं। सबसे खतरनाक हथियारों से लैस होते हैं ये कमांडो। अपने training के अंतिम दौर में गरुड़ कमांडो को भारतीय सेना के पैरा कमांडो की सक्रिय रूप से तैनात यूनिट्स के साथ फर्स्ट हैंड ऑपरेशन एक्सपीरियंस के लिए भी अटैच किया जाता है। Garud commandos Tavor T A R twenty one assault rifle, Glock seventeen और nineteen pistol, close quarter battle के लिए Heckler and Koch M P five sub machine gun, A K M assault rifle की एक तरह की ए के फोर्टी सेवन और शक्तिशाली कोल्ट एम फोर कार्बाइन जैसे दुनिया के खतरनाक हथियारों से लैस होते हैं। इनके पास इसराइल के बने किलर ड्रोन्स भी रहते हैं, जो बिना किसी आवाज़ के टारगेट पर मिसाइल फायर कर सकते हैं। गरुड़ कमांडो के सैलरी की बात की जाए तो इनकी सैलरी पैरा कमांडो और मार्कोस कमांडो की तरह ही होती है। अगर आप गरुड़ कमांडो के सब लेफ्टिनेंट के पोस्ट पर हैं तो आपकी सैलरी 72,100 से लेकर 90,600 रुपए होगी।
इनकी सैलरी पोस्ट के हिसाब से बदलती रहती है। गरुड़ कमांडो में सबसे हाईएस्ट सैलरी दो लाख पचास हज़ार रुपए तक हो सकती है, जो कि एक कैबिनेट सेक्रेटरी की सैलरी के बराबर है। इसके अलावा भारत सरकार इन्हें अन्य सुविधाएं जैसे house rent allowance, grade pay और कई सुविधाएं बच्चों के लिए और परिवार के लिए भी देती है।